दोस्तों, भिगोए हुए अंकुरित खाद्य पदार्थों में न्यूट्रिएंट्स की मात्रा बहुत ज़्यादा होती है, इसलिए अंकुरित खाद्य पदार्थों का सेवन काफ़ी फ़ायदेमंद होता है। दोस्तों, आज की इस वीडियो में मैं आपको आठ ऐसी चीज़ों के बारे में बताऊँगा जिनको भिगोकर खाने से आपको बहुत सारे स्वास्थ्य लाभ होने वाले हैं। तो आइए बिना किसी देरी के जानते हैं। दोस्तों, मेथी दाना। मेथी दाने में फाइबर भरपूर मात्रा में होता है, जो कि कब्ज को दूर करके आंतों को साफ़ करने में मदद करता है। डायबिटीज़ के रोगियों के लिए भी मेथी दाना बहुत ज़्यादा फ़ायदेमंद होता है। ये महिलाओं में पीरियड्स के समय होने वाले दर्द को भी कम करता है। खसखस। दोस्तों, खसखस फोलेट, थियामीन और पैंटोथेनिक एसिड का अच्छा सोर्स होता है। इसमें मौजूद विटामिन बी मेटाबॉलिज्म को बढ़ाता है। इससे वज़न को नियंत्रित करने में मदद मिलती है। ये हमारी ओवरऑल इम्यूनिटी को भी बढ़ाता है। अलसी। दोस्तों, ओमेगा थ्री और फैटी एसिड का अलसी यानी कि फ्लैक्सीड एकमात्र शाकाहारी सोर्स माना जाता है। फ्लैक्सीड न्यूरो डीजेनरेटिव बीमारियों की रोकथाम में महत्वपूर्ण भूमिका निभाता है। ये बैड कोलेस्ट्रॉल यानी कि एलडीएल को घटाकर हमारे दिल को हेल्दी रखता है। मुनक्का, इसमें मैग्नीशियम, पोटेशियम और आयरन काफ़ी मात्रा में होता है। मुनक्के का नियमित सेवन कैंसर की कोशिकाओं में बढ़ोतरी को रोकता है। इससे हमारी स्किन भी हेल्दी और चमकदार रहती है। एनीमिया और किडनी स्टोन के मरीज़ के लिए मुनक्का बहुत ज़्यादा फ़ायदेमंद होता है। खड़ी मूंग या फिर स्प्राउट, ये प्रोटीन, फाइबर और विटामिन बी का बेहतरीन सोर्स है। इसका नियमित सेवन कब्ज के मरीजों के लिए बहुत फ़ायदेमंद होता है। इसमें पोटेशियम और मैग्नीशियम की भरपूर मात्रा होने की वजह से हाई बीपी के मरीजों के लिए भी इसे रेगुलर खाने की सलाह दी जाती है। काला चना, अंकुरित काले चने में फाइबर पर्याप्त मात्रा में होता है, जो कब्ज की समस्या को दूर करने में मदद करता है। इसमें प्रोटीन भी भरपूर मात्रा में होता है, जो मसल्स बनाने में मददगार होता है। इसका नियमित सेवन करने से थकान और कमजोरी दूर होती है, क्योंकि इसमें फॉलिक एसिड यानी कि आयरन बहुत ज़्यादा होता है। बादाम, दोस्तों बादाम में मैग्नीशियम होता है और यह हाई बीपी के रोगियों के लिए बेहद फ़ायदेमंद होता है। अध्ययनों में बताया गया है कि नियमित रूप से भीगे हुए बादाम खाने से खराब कोलेस्ट्रॉल यानी कि एलडीएल का लेवल कम हो जाता है। इससे बुद्धि भी तेज होती है। किशमिश, दोस्तों किशमिश में एंटीऑक्सीडेंट भरपूर मात्रा में होता है, इसलिए एक रात पहले भीगी हुई किशमिश को नियमित रूप से खाने से स्किन हेल्दी और चमकदार बनती है। इसमें आयरन की भरपूर मात्रा होती है, इसलिए इसका नियमित सेवन करने से एनीमिया के रोगियों को बहुत ज़्यादा फ़ायदा होता है। जिन लोगों को खून की कमी है, वे लोग एक महीने तक भीगी हुई किशमिश खाएँ, खून की कमी दूर हो जाती है। दोस्तों ये जानकारी आपको कैसी लगी हमें कमेंट करके बताइएगा। वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक कीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। मैं मिलता हूं आपसे किसी और नए टॉपिक के साथ, तब तक के लिए स्वस्थ रहे और मस्त रहे।